and the next point is begin with end in mind, मतलब एक example बताओ जैसे आप एक movie देख रहे हो, तो आप अपके दिमाग में क्या है कि कैसे भी करके वो movie finish करनी है, तो आप उसका end भी आपको दिमाग में पहले fix करते हो, आप कोई movie देखने जा रहे हो, तो वो end तक देखेंगे, तो इसी तरह आप अभी आपका जो day है ना, जो आप वो day begin कर रहे हो, आप अपना example एक day है, आपके life में एक day, आप अगर शुरू कर रहे हो, सुबह सुबह शुरू कर रहे हो, तो उसका ending भी आप फेले, imagine कर लो, कुछ targets set कर लो, अपने लिए, जैसे कि it means begin each day, task and project with clear vision, आपको पता होना चाहिए है कि आप, मतलब मैं बोल रहे हो, target set करो, इसका मतलब है कि जो आप impossible targets है, जो आपको एक वाईने में करना है, वो भी एक के दिन में नहीं, छोटे-छोटे targets, टुकडो-टुकडो में बात कर, आपको जो clear, मतलब evening time आपको, अगर आप वो target complete कर रहे हो, तो आप एसा target बनाओ, एसा set करो और आप complete करने की end, जो target से वो end करने की कोशिश करो, जैसे आप अभी एक movie देखने जा रहे हो, तो उस movie आप end तक कैसे देखोगे, आपको दिमाग में fix करके ही, आप movie theater जाओगे, आपको पूरा movie देखना है, इसी तरह आप target set करे हो, तो वो target complete करने के बाद ही, आप मतलब rest लीजिए, इसा,